पूर्व उप मुख्यमंत्री व कांग्रेस नेता टीएस सिंहदेव ने कहा कि पार्टी को ये चिंतन करना पड़ेगा कि सारे सर्वे फेल हुए और हम भी नहीं भांप पाए। हमें लग रहा था कि कांग्रेस की सरकार जरूर बनेगी, काम भी किया तभी तो हमें कुछ वोट मिले और क्या नहीं किया जिसे कारण से वोट नहीं मिले। इस बार कांग्रेस का वोट प्रतिशत उतना ही रहा, लेकिन भाजपा का वोट प्रतिशत बढ़ा है। उन्होंने ट्वीट कर आगे कहा कि chattisgarh और अंबिकापुर की जनता का जनादेश विनम्रता से स्वीकार करते हैं। विचारधारा परिवर्तन और प्रगति का ये संघर्ष निरंतर चलता रहेगा। अंबिकापुर वासियों के हक की आवाज उठाने के लिए हमेशा समर्पित रहूंगा।
करना पड़ेगा, पार्टी को भी चिंतन करना पड़ेगा कि सारे मीडिया के जितने सर्वे गिनती के पहले सामने आए वो कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए दर्शा रहे थे, तो सारे मीडिया के सर्वे भी फेल हो गए, तो हम लोग भी नहीं भांप पाए। ऐसा लग रहा था, मुझे भी सही में लग रहा था कि कांग्रेस की सरकार तो जरूर बनेगी, पचहत्तर पार वाली बात तो नहीं थी, लेकिन जितने सीट अभी भाजपा के आए उतनी सीट उसके आसपास सीट तो कांग्रेस की जरूर आएगी, ऐसा लग रहा था। तो अब चिंतन करना पड़ेगा कि काम भी किया तो तभी तो कुछ वोट मिले, और क्या क्या नहीं किया जिस कारण से वोट कट गए, उस पर भी ध्यान देना पड़ेगा कि आगे मौका मिले तो वैसी गलतियां ना हो। इस चुनाव में कांग्रेस के वोट घटे नहीं, पिछले बार की तुलना में परसेंटेज कांग्रेस का उतना ही रहा, और ज्यादा मत गिरे तो वोट ज्यादा गिरे कांग्रेस के पक्ष में, प्रतिशत उतना ही रहा, लेकिन बीजेपी का प्रतिशत करीब चौदह परसेंट बढ़ गया। तो ये अप्रत्याशित हुआ कि कांग्रेस की स्थिति यथास्थिति बनी रही, लेकिन भाजपा जो बत्तीस परसेंट पे थी वो छियालीस परसेंट पे आ गई। वोट कांग्रेस और भाजपा को पिछले चुनाव में अस्सी परसेंट मिले थे करीब करीब, इस चुनाव में वो नब्बे परसेंट चले गए। तो दस परसेंट एक्स्ट्रा जो वोट गिरा है वो लग रहा है कि वो भाजपा के पक्ष में चला गया।